हलो फ्रेंज वेलकम बेक टो मैं चैनल और आप सभी को बहुत ज्यादा थैंक यू मेरे चैनल में आके वीडियो देखने के लिए तो आज मैं बात करने जा रही हूं इस प्लैन के बारे में तो ये है मल्बेरी ठीक है तो ये प्लैन्ट ज्यादा दिन नहीं हुआ फोर मन्थ हो गया है शायद या फिर उससे भी कम तो इससे मैंने लगाया है मतलब 10 या फिर 12 इंच का पॉट में मुझे इंच का कोई आइडिया नहीं है ज्यादा इसलिए मैंने ऐसे बोल दिया लेकिन 10 इंच बारा ही होगा तो ये देखिए बहुत सारा फ्रूट्स हो रहा है मेरे प्लैंट में इससे पहले भी चार बार फ्रूट्स दे चुका है अल्रेडी तो ये कटिंग का प्लैंट था नर्सरी से मैंने लाया और ये इतना छोटा-छोटा देख रहे हैं आप क्यूंकि मैंने देसी वेराइटे अब है तो बहुत सारा बैराइटी निकल गया हाई वीड वेराइटी और भी बहुत सारा निकल गया लेकिन ये सब हाई वीड चाइबट के चकर में कई ये सब मतलब रेर नहों जाई इसलिए मैंने लाके लगा दिया तो ये फ्रूट्स देखिए सकते है बहुत अच्छी तरह के से पग गया और इस बर मुझे अच्छा का सा फ्रूट्स दिखाई दे रहा है और इसके स्वाइल मिक्स में मैंने डाला है सैंड डाला है थोड़ा सा मतलब चुटा-चुटा पत्थर होता है वो भी डाला है और कावडंग डाला है और में कॉम्पोस्ट प्लस गार्ड देना है उसके बाद इसे कोई फर्टिलाइजर नहीं चाहिए ठीक है इसे मतलब अभी तक तो कोई इंसेक्ट नहीं लगा मतलब दिखने को नहीं मिला मुझे तो पताने नेक्स्ट क्या होगा और यह प्लैंट बहुत ही फास्ट ग्रो करता है यह स्वाइल मिक्स में बहुत बहुत जल्दी फास्ट निकल आया फूट भी अभी दे रहा है क्योंकि इसका ज्यादा एज नहीं है इसे लिए थोड़ा कम कम दे रहा है और मेरे ठीक ठाकी है तो आप सब भी एक लाकर लगा सकते है बहुत अच्छा फूटिंग देता है तो आप सब को बहुत अच्छा इसक cannabis यह मैं फर्टिलाइजर की सबसे जयादा कुछ नहीं देती हूँ बस पानी ड़ाल देती हूँ और और कभी कभी गोबर का जो खाद होता है या फिर नियौर एबर होता है या सुखा हुआ न 요र्ड का जो गोबर होता है वो मैं मिट्ठी के ओड़ देती हूँ पानी ड तो यह हमारा गाव में तो बहुत अच्छा होता है मतलब जंगल में मिलता है और यहां पर तो वह सब नहीं होता है तो मैंने खरीद के लाया और बहुत मिठा भी था तो अच्छा लगा आप सब भी लगाईए और वीडियो कैसा लगा मुझे कॉमेंट में जरूर बताइएग लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीचेएगा थैंक यू